हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्षा साथ का पाठ क्या रहे जिसका नाम है जन्तुओं और पादप में परिवहन प्यारे बच्चो मानव में परिवहन का कार्य किया जाता है परिसंचरन तंत्र के द्वारा हिर्दय और रक्त वाहिनिया संयुक्त रूप से मानव शरीर में परिसंचरन का तंत्र बनाती हैं और इसे हम परिसंचरन तंत्र के नाम से जानते हैं परी संच्रन तंत्र में अत्यनत महत्तपून होता है हिर्दे और आज हम हिर्दे के विशे में ही जानकारी प्राप्त करेंगे तो आईए सीखते हैं क्या होता है हिर्दे यह कहां पाया जाता है और इसके क्या क्या कारिय होते हैं प्यारे बच्चों आपको यहां चित्र में हिर्दय नजर आ रहा है आप सोचेंगे हिर्दय क्या होता है बच्चों हिर्दय वह अंग है जो रक्त द्वारा पदार्थों की परिवहन के लिए पंप के रूप में कार्य करता है और यह निरंतर धड़कता रहता है आप एक ऐसे पंप की करपना कीजिए जो वर्षों तक बिना रुके कारिय करता रहता है आपको तो यह बिल्कुल असंभव लगता हुगा कोई भी पंप बिना रुके कारिय करता रहे लेकिन हमारा हिर्दय ऐसा करता है हमारा हिर्दय जीवन प्रयंत बिना रुके रक्त को पंप करने का कारिय करता रहता है आईए हम हिर्दय के विशे में कुछ और जानकारी प्राप्त करें यहां मैं आपको हिर्दय का 3D चित्र दिखा रही हूं यानि हर कौन से आपको यहां हिर्दय नजर आ रहा है चारों तरफ से कैसा दिखता है हमारा हिर्दय इसमें बड़ी बड़ी पाई पे नजर आ रही है आपको इनके विशेश नाम और कारिय होते हैं और इसके साथ आपको यहां पर बहुत छोटी छोटी यह देखी इतनी बारीक धमनी और शिराएं इससे लिप्टी होती हैं यह धमनी और शिराएं हमारे हिर्दय से ओक्सीजन युक्त रक्त लेके जाती हैं और शिरीर से कारवन रायक से युक्त रक्त को हिर्दय तक लेकर आती हैं बच्चो सोचिए क्या हो अगर दोनों ही परकार का रक्त हमारे हिर्दय में आता है तो क्या यह मिक्स नहीं होता क्या यह आपस में मिलता नहीं है किस परकार से हमें शुद्रक्त मिलता है आईए सीखते हैं सबसे पहले आप बताईए आपको क्या लगता है हिर्दय हमारे शरीर में कहां स्थित होता है बच्चो हिर्दय वक्ष गुहा में स्थित होता है और हमारे हिर्दय का निचला सिरा थोड़ा सा बाई ओर जुका रहता है अपनी उंगलियों को फीतर की ओर मोड़ कर मुठी बना लीजे तो आपके हिर्दय का आमाप यानि साइज लगभग आपकी मुठी के पराबर का होता है और एक विशेश अंग के कारण या इसके स्ट्रक्चर के कारण डिजाइन के कारण जो कारबन डायक्साइड और ऑक्सीजन यूग दरक्त होता है वह आपस में नहीं मिलता ये देखिए यहां आप ये जो सफेद जो स्ट्रक्चर आपको नजर आ रहा है ये वॉल्व होते हैं वॉल्व क्या करते हैं हमारे हिर्दय को चार कक्षों में बांट देते हैं जो उपर वाले दो कख्ष होती हैं इनको अलिंद कहती है और नीचे वाले दो कख्ष निले कहलाती हैं कख्षों के बीच का विभाजन दिवार यह जो सफेद रंग में आपको नजर आ रही है यह होती है कक्षों के बीच का विभाजन दिवार, ओक्सीजन सम्रिद रक्त और कार्बन डाइकसाइड सम्रिद रक्त को आपस में मिलने नहीं देती। प्यारे बच्चों, परिसंचन्ड तंत्र की कार्य विधी को समझने के लिए आप इस चित्र को ध्यान पूरक देखें। हिर्दय के दाई ओर से आरंब करते हुए तीरों द्वारा इंगित दिशा का अनुसरन कीजिए। यानि जैसे जैसे तीर जिस दिशा में जा रहे हैं, वहाँ वहाँ से आप भी चलते जाएए। इस चित्र में तीर की साहता से हिर्दय से फेफडों में और वापस हिर्दय में रक्त के परवाह की दिशा दिखाई गई है। और यहां से रक्त जो है वह पूरे शरीर में पंप होता है। जैसे आप यहां चित्र में देख पा रहे हैं, फेफडों से ऑक्सीजन युक्त रक्त को लेकर के आती है फुफुस शिरा और कार्बन डायोकसाइड युक्त को हिर्दय से फेफडों तक पहुचाती है फुफुस धमनी। और नीचे आपको जो नजर आ रही हैं यह होती है धमनी और शिराएं जो हिर्दय से लेकर के आती है ऑक्सीजन युक्त रक्त को और वापस शरीर से हिर्दय तक लेकर जाती है कार्बन डायोकसाइड युक्त रक्त को अक्सीजन युक्त रक्त लेकर के जाती है धमनी और का मानव हिर्दय का चत्र आप देख सकते हैं इस तरीक के से ये साइड से आपको यहाँ पर नजर आ रहा है कैसे हमारे निले और अलिंद एक दूसरे से जुरे होते हैं और अलग भी होते हैं ये देखिए तो ये बड़ा ही कमाल का अंग है और बड़ा ही आवश्यक अंग है जिसकी वज़े से मनुश्य जीवित रहता है और मनुश्य जीवित रहता है हमारे हिर्दय स्पंद के कारण स्पंद माने धड़कन के कारण और आप अपने वक्ष की बाई तरफ हाथ रखें तो अपने हिर्देस्पंद यानि धड़कन को महसूस कर सकते हैं चिकित्सिक यानि डॉक्टर्स आपके हिर्देस्पंद को मापने के लिए स्ठेतोस्कोप नामक यंत्र का इस्तिमाल करते हैं चिकित सक स्टेतोस्कोप का उप्योग हिर्देस स्पंद की धनी को आवर्दित करने की युकती के रूप में करते हैं स्टेतोस्कोप के एक सिरे पर एक चेस्ट पीस लगा होता है जिसमें एक समवेदन शील्ड डायफ्राम होता है और दूसरे सिरे पर दो earpiece लगे होते हैं जो एक नली द्वारा chest piece से चुड़े होते हैं और स्टेटोसकोप का chest piece आपके हिर्दय के स्थान पर रखकर डॉक्टर्स हिर्दय की इसी धोनी, स्पंदन की धोनी का अध्यन करते हैं जिससे उन्हें आपके हिर्दय की स्थिती का सही सही आकलन हो जाता है तो हैना ये बड़ा मजेदार और बड़ा ही रोचक अंग जो हमारे जीवन के लिए अत्यन्त आवशक है जब यह कारिय करता है तो हमारा जीवन चलता रहता है तो यह था अपना आज का पार्ट जिसमें हमने सीखा मालव युद्य की मिशेंपर फिल्म लेंगे तब तक के लिए धन्यवाद